आज मैं आपको इशू के बारे में बताने वाला हूँ जो आईफून 12 मिनी के साथ हो रहा है मैंने रिसेंटली पचेस करा था 13 अक्टूबर को अब जैसे कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि इशू जो है वो क्या है कि जैसी ही मैं केस इस पर कोई भी लगा रहा हूँ आईफून 12 मिनी पे मेरा जो अनलॉक वाली स्क्रीन है वो रिस्पॉन्स नहीं कर रही जैसे देख सकते हैं वीडियो में यह देखिए यह मैं क्लिक कर रहा हूँ तब भी कोई रिस्पॉन्स नहीं है तब भी कोई रिस्पॉन्स नहीं है और सिरफ एक केस के साथ नहीं मैंने दूसरे केस के साथ भी ट्राइक आउट करा कि कहीं हो सकते हैं कि किसी केस में प्रावलम ना हो और आप जैसे देखिए वीडियो में यह देखिए कोई भी रिस्पॉन्स नहीं है कोई भी अगर आप बटन भी क्लिक कर रहे तब भी को response नहीं आ रहा अब यहीं देखिए कि ज़सी मैं case उतारूंगा तो सारे touch जो है इसके वो काम कर रहे है यह देखिए जैसी मैंने case उतारा प्रॉपर्ली सारा phone काम कर रहा है मुझे नहीं बताई है क्यों दिक्कत आ रही है लेकिन इसका एक temporary solution में निगाला है मैंने भी customer care से बात करी थी तो उन्होंने मुझे बताया कि reset कर लीजे setting देखिए settings में आप जाएगे आपको journal में जाना है उसके बाद आप बिल्कुल नीचे जाके reset पे जाएगे और reset all setting करेगे अब यह reset all setting करने के बाद मेरा phone कैसे response कर रहा है मैं आपको दिखाता हूँ जब यह देखिए without case तो अभी भी काम कर रहा है अच्छे से अब मैं इसको case के साथ आपको दिखाता हूँ कि इसमें हमारा क्या solution हुआ है लेकिन अभी भी कोई ना कोई दिक्कत है reset करने के बाद भी यह देखिए कितना smooth है without case अब मैं case लगा के आपको दिखाता हूँ जब मैंने यह reset कर रहा है तो इसमें case लगाने के बाद भी slide up हो रहा है वो issue हो गया है लेकिन अगर मैं flash open करता हूँ flash on करता हूँ क्या camera open करता हूँ तो अभी भी नहीं हो रहा उसका solution भी मैं आपको बताता हूँ यह देखिए slide up down हो रहा है reset करने के पाद लेकिन flash और camera अभी भी भी नहीं चल रहा है अब इसमें मैंने एक online check करा था तो लोग क्या बता रहे कि camera पे अगर आप एक उंगली रखेगे तो आपका touch काम करने लग जाएगा जिन लोगों का slide नहीं हो रहा था जब मेरा slide भी नहीं हो रहा था तो भी मैंने camera पे touch कर रहा था तो slide भी हो रहा था तो जो भी यह touch के issue है temporary solution यह है कि आप इस पे camera पे रखेगे यह दिखिए camera से मैंने हटाया और touch पंद कुछ भी काम नहीं कर रहा सिरफ slide up-down हो रहा है वो भी इसलिए क्योंकि मैंने reset कर दी थी setting अब यह कोई bug भी हो सकता है कि आपके phone में दिक्कत भी हो सकती है और अभी भी कई न कई वो जो smoothness होती है यह दिखिए मैंने अभी touch नहीं कर रहा हूँ लेकिन slide अभी भी ढंक से नहीं हो रहा तो कई न कई कोई issue है या तो यह bug है या तो यह कुछ product में दिक्कत है मैंने recently लिया है तो आज ही मैं जाने वाला हूँ service center दिखाने लेकिन मैं आपको दिखाना चाहता था कि यह phone में issue आ रहा है तो जब भी आप phone ले तभी के तभी यह चीज check कर ले कि तभी के तभी आपका replace हो जाए phone लेकिन जो मैं touch कर रहा हूँ है मैंने camera को पीछे तो यह properly काम कर रहा है तो यही मुझे दिखाना था अगर यह आपके में भी issue आ रहा है तो comment down करे और मुझे share करे बाकी यह solution भी मैंने आपको बदा दिये जो temporary है लेकिन आप अपना phone ज़रके ज़रूर दिखाए क्योंकि आपने नया phone लिया है उसको अच्छे से काम करना चाहिए तक्योंकि वर वाचि इस वीडियो